स्वागत है आप सबका मैच नंबर चवालीस के अंदर। ये डबल हेडर का दूसरा मुकाबला है लखनऊ सुपर जायंट्स बनाम राजस्थान रॉयल्स के बीच में, जो खेला जाएगा एकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। तो रिवर फिक्सर का मैच है। लास्ट टाइम हमने जयपुर के ऊपर दोनों टीम्स को आपस में भिड़ते हुए देखा था, जहां पर केएल राहुल और निकोलस पूरन ने बहुत अच्छी पारी खेली थी। राजस्थान की तरफ से रियान पराग, संजू सैमसन का बल्ला वहां पे बोला था। तो let's see इस गेम के अंदर क्या होता है। तो सबसे पहले पॉइंट्स को रुक करेंगे। टोटल दस टीम्स इस टूर्नामेंट के अंदर खेल रही है, समीकरण को समझते हैं और ये दोनों टीम्स वेल बैलेंस टीम्स है इस टूर्नामेंट के अंदर। राजस्थान रॉयल्स अरे भाई साहब पॉइंट टेबल पे पहले स्थान के ऊपर है, आठ मैचेस खेली है, सात जीती है और ये एक मैच हारी है। और ये एकमात्र इस टूर्नामेंट की टीम है जो अवे गेम्स में अभी तक एक भी मैच नहीं हारी। अवे मतलब जयपुर को छोड़ के जहां पर ये खेली है वहां पर एक भी मैच नहीं हारी। जयपुर पे जीटी के अगेंस्ट एक मैच हारी थी, बड़ा ही क्लोज गेम था वो। लखनऊ सुपर जायंट्स चौथे स्थान के ऊपर है, आठ मैच खेली है, पांच जीती है, तीन हारी है और चर्चा के अंदर ये टीम है। पिछले दो गेम से बैक टू बैक जीत के आ रही है अगेंस्ट चेन्नई। चेन्नई को जाके चेन्नई के अंदर हराया भाई साहब इन्होंने। सोचो आप क्या टीम है भाई साहब ये भी। तो ये जो मैच है ना, कड़ाकेदार मैच होगा। हाँ, जो कार है लखनऊ के ऊपर पहुंचा है, नवाबों का शहर है और कड़क गेम होगा ये। तो क्या क्या डिस्कस करेंगे, सबसे पहले पिच के बारे में बात करेंगे, फिर हम यहाँ पे ये देखेंगे कि टैक्टिकल डेटा क्या कह रही है, टीम्स की स्ट्रेंथ क्या है, वीकनेस क्या है और बहुत सी चीज़ें डिस्कस करने लायक। वीडियो देखो यार, पूरा मजा आएगा आपको। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे दिया हुआ है। कोई भी अपडेट्स आती है आफ्टर the lineups यहाँ पे मैं दे देता हूँ। pitch report देखते हैं। एकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ के ऊपर मैच, पीछे आपको गोमती नदी यहाँ पे बहती हुई दिख जाती है। उन्नीस अप्रैल को यहाँ पे मैच हुआ, एलएसजी वर्सेस सीएसके का मैच था, बड़ा ही खूबसूरत वो मैच हुआ था। उसमें हुआ क्या, 176 बनाया था सीएसके ने, 177, 177 का टारगेट दिया। केएल राहुल और डिकॉक बहुत अच्छी पारी खेलते हैं, उसके बाद निकोलस पूरन मैच को फिनिश करते हैं, एक ओवर रहते टारगेट चेस कर जाते हैं और आठ विकेट से जीत दर्ज करते हैं। 167 बना टारगेट चेस, 11 बॉल रहते, 163 बना टारगेट चेस नहीं हुआ, 199 बना टारगेट चेस नहीं हुआ, 177 बना टारगेट यहाँ पर चेस नहीं हुआ, 126 बना और यहाँ पर टारगेट चेस नहीं हुआ। तो पिछले जो चार मैचेस आईपीएल में हुए हैं उनमें पेसर्स ने निकाला यहाँ पे दो, आई I mean mean, पिछले चार मैचेस में बैटिंग फर्स्ट दो मैच जीते गए, चेस करते हुए दो मैचेस जीते गए। पेसर्स की तरफ मैं आऊंगा थोड़ी देर में। एलएसजी दस में से छह मैचेस यहाँ पर जीती है, आरआर यहाँ पर पहली बार खेलने वाली है। प्रति ओवर आठ के आसपास रन बनते हैं। और जो लास्ट मैच था एलएसजी सीएसके का, उस मैच में पांच विकेट पेसर ने, तीन विकेट स्पिनर्स ने निकाला। अब जो मैं आपसे कह रहा था विकेट कॉलम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, स्टैटिक्स वाला सेक्शन। जो चार मैचेस आईपीएल में हुए हैं उनमें पेसर्स ने बत्तीस विकेट निकाला है, पहली बारी में सत्रह, दूसरी बारी के अंदर पंद्रह। राइट आर्म पेसर ट्वेंटी फोर twenty three I mean और लेफ्ट आर्म पेसर का नौ। स्पिनर्स के चौदह विकेट है, पहली पारी में आठ, दूसरी पारी के अंदर छह, जिसमें लेग स्पिनर्स का छह विकेट है, चाइनामैन का तीन है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का पांच विकेट है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ पिच की फोटो की तरफ। ये सीएसके वाली पिच है, देख सकते हो आप, मैच नंबर चौंतीस जो हुआ था पिच नंबर चार पे खेला गया था, बहुत अच्छा यहाँ का सरफेस था उस time. LSG versus DC का जब मैच हुआ तब पिच ऐसी थी, उस time dimension sixty six seventy three सामने अस्सी। एलएसजी वर्सेस जीटी का जब मैच हुआ तब डायमेंशन इक्वी डिस्टेंस थे सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सिक्स स्क्वायर सामने पिचहत्तर। और ये था पहला मैच जब यहाँ पे खेला गया था पंजाब के अगेंस्ट, तब सिक्सटी एट सिक्सटी वन सामने सेवेंटी सिक्स मीटर्स थी। ये स्टेडियम का व्यू है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम है लखनऊ का। तो कैसे लगी आपको pitch report कमेंट करके बताइए, चैनल पर न्यूज सब्सक्राइब कर लो, घंटी बटन दबा दो। दोनों टीम्स ने आपस में चार मैच खेले, लखनऊ एक जीती है, राजस्थान रॉयल्स तीन जीती है और आठ लखनऊ दोनों टीम्स पहली बार खेलने वाली है। क्विंटन डिकॉक ओपन करेगा केएल राहुल के साथ, मार्कस स्टोइनिस की जगह पुख्ती हो गई है वन डाउन। फिर आपको Nicholas Pooran, Deepak Hooda, Ayush Badoni, Krunal Pandya, Matt Henry, Ravi Bishnoi, Mohsin Khan, Yash Thakur दिख जाते हैं। इंपैक्ट प्लेयर पे आपको पता है देवदत्त पडिक्कल हो सकता है, या फिर आपको यहाँ पे दिख सकता है एम सिद्धार्थ भी। Rajasthan, Jos Buttler, Jaiswal open, Sanju Samson one down, Riyan Parag, Shimron Hetmyer, Dhruv Jurel, Ashwin Anna, Trent Boult, Sandeep Sharma जो पिछले गेम में फाइफर निकाल के आ रहे हैं, best bowling figure in his career. Yuzvendra Chahal, Avesh Khan आपको दिख जाएंगे। इंपैक्ट प्लेयर में इनके पास ऑप्शन है रोवमैन पॉवेल का, नंदे बर्गर का, ओवरसीज प्लेयर में से कोई एक भी आ सकता है दोनों में से। पावर प्ले फेज के अंदर टीम्स कैसा बैटिंग करी है, दो हज़ार चौबीस की बात कर रहा हूं मैं। राजस्थान रॉयल्स पावर प्ले के अंदर आठ मैच में ग्यारह विकेट गंवाई है, पैंतीस की औसत, औसत तो भाई साहब बहुत अच्छी है इनकी, वन थर्टी फोर का स्ट्राइक रेट है। लखनऊ का एक सौ तैंतीस का स्ट्राइक रेट है, चौदह विकेट उन्होंने गंवाया है। तो Rajasthan is at much better position compare to LSG जिनकी सत्ताईस की औसत है। मिडल फेस में Rajasthan Royals is one of the best team, comparison ही नहीं है किसी के साथ। क्यों? आठ मैच के अंदर चौदह विकेट गंवाया है, फोर्टी फोर की एवरेज है, किसी टीम की फोर्टी के आसपास ही एवरेज नहीं है, वन फोर्टी वन का स्ट्राइक रेट है। लखनऊ थर्टी फाइव की एवरेज, वन थर्टी सिक्स का स्ट्राइक रेट, सत्रह विकेट गंवाया है इन्होंने मिडल फेस के अंदर। डेथ ओवर के अंदर लखनऊ ने आठ मैच में तेरह विकेट गंवाया, तीस की औसत है, वन सिक्सटी एट का स्ट्राइक रेट है। राजस्थान की बात करते हैं तो डेथ में वन नाइन्टी फाइव का स्ट्राइक रेट है, पैंतीस की औसत है, जो best among all the teams after CSK, मैं रिपीट करता हूँ आफ्टर सीएसके, नौ मैच आठ मैचों में ग्यारह विकेट उन्होंने गंवाया है। तो बहुत ही बैलेंस टीम है with the bat RR की टीम, ये तो मैंने पहले बता दिया आपको। पावर प्ले फेस की बात करते हैं, राजस्थान रॉयल्स ने आठ मैच में चौदह विकेट निकाला है पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए, इकोनॉमी इनकी रही है एट की, जो सबसे बेस्ट है टूर्नामेंट के अंदर। लखनऊ सुपर जायंट्स नाइन पॉइंट वन की इकोनॉमी, आठ मैच में तेरह विकेट निकाला इन्होंने, जिसमें भी राजस्थान बहुत आगे है। मिडल फेस में Lucknow Super Giants और राजस्थान, इसमें दोनों टीम्स एक जैसी कंडीशन पे मैं वही कहूँगा, क्योंकि इकोनॉमी गुजरात की सही है eight point zero six R R R की एट पॉइंट थ्री टू की है। विकेट एक ज़्यादा निकाला बट वो बैलेंस आउट हो गया because of economy. Death over के अंदर राजस्थान रॉयल्स ने आठ मैच में बीस विकेट निकाला, टेन पॉइंट फोर की इकोनॉमी है। लखनऊ की भाई साहब टेन पॉइंट नाइन की इकोनॉमी है, चौदह विकेट निकाला। Rajasthan is much better team, much balance team in this whole tournament among nine to ten teams. Quinton de Kock ग्यारह मैचेस में थ्री एटी वन रन, अड़तीस के औसत। राजस्थान के खिलाफ खेलना भाई को बहुत पसंद है, मतलब क्या ही कहने भाई के, तीन तो अर्धशतक है, दो बार तो फोर्टीज़ में आउट हुआ है बंदा। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच वन फोर्टी नाइन रन, तीन कैच स्टंपिंग, कीपिंग तो खैर अपने राहुल कर रहे हैं। इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है, लास्ट गेम में सस्ते में आउट हो गया आ रहा है ये चेपॉक पे। केएल राहुल का पंद्रह मैच पचास की औसत, छह सौ सैंतीस रन, छह अर्धशतक राजस्थान के खिलाफ। इनको आरआर के खिलाफ खेलना बहुत पसंद, बारह कैच एक स्टंपिंग, बैटिंग फर्स्ट में नौ मैच में तीन सौ इकतालीस रन है, अड़तीस की औसत है। चेस के ऊपर छह मैचों में तीन मैच कम खेला है तो भी तीन सौ रन है, चौहत्तर की औसत है। अड़तीस वेन्यू दस मैचों में तीन सौ नब्बे रन है, बहुत अच्छे क्रिकेटर हैं ये, लास्ट गेम्स में बहुत अच्छे दिखे हैं। इवन चेपॉक के ऊपर इसने जो सोलह रन की पारी खेली थी छोटी, वो भी बहुत इंपैक्टफुल पारी थी जिस तरह से शॉट्स खेले थे। मार्कस स्टोइनिस बहुत से लोगों का इस मैच में कैप्टन होगा, ग्यारह मैच में दो सौ ग्यारह रन है, पांच विकेट है। इसका मैचअप देखना चहल के सामने, फिर आप इसको फैसला करना कैप्टन करना या नहीं करना, ठीक है। बैटिंग फर्स्ट छह मैच में एक सौ नौ, चेस के ऊपर पांच मैच में एक सौ दो रन है। बॉलिंग आपको करता हो देखिएगा, ग्यारह मैचेस में दो सौ अड़तीस रन, तीन विकेट है। मार्कस स्टोइनिस का खुद कदकाठी बढ़ गया इस टीम के अंदर, वो खुद कह सकते हैं कि भाई मेरे को बॉलिंग दो, पिछले गेम में अच्छी बॉलिंग करके आ रहा हूँ, मेरे को बैटिंग ऊपर चाहिए, वो बोल सकता है और टीम कराएगी भी वही। Devdutt Padikkal ex player of Rajasthan, पांच मैच में दो सौ इक्कीस रन है, जो इसका एकमात्र आईपीएल का शतक है, इस टीम के अगेंस्ट ही आया था आरसीबी की तरफ से चेस करते हुए विराट कोहली के साथ। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में सोलह, इस टूर्नामेंट के अंदर भाई कुछ नहीं किया। ये एकमात्र ऐसा प्लेयर है from the team of RCB जिसको आरसीबी ने रिलीज किया और वो नहीं चला, हर प्लेयर चला। पूरण नौ मैचेस में वन एटी नाइन रन, गजब की कंसिस्टेंसी इस बंदे की यार, जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है। वेन्यू के ऊपर बारह मैचेस में वन एटी फाइव रन, अद्भुत क्रिकेटर है। दीपक हुड्डा लास्ट गेम में इसने मैच जीता है, अपने दो सौ टी ट्वेंटी मैच खेल रहे थे, नौ मैचेस में वन सेवेंटी सेवन रन, वेन्यू के ऊपर दस मैच में फोर्टी फोर है। इतने खास एंकरेजिंग नंबर्स नहीं है। इनकी जो डोमेस्टिक टीम है वो राजस्थान है, जी हाँ, कप्तानी करते हैं राजस्थान की सैयद मुश्ताक अली विजय हजारे में। आयुष बदोनी नथिंग स्पेशल, वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैचेस में एक सौ सतहत्तर रन है। क्रुणाल पांड्या ग्यारह मैचेस में एक सौ बीस रन, चार विकेट्स हैं। वेन्यू के ऊपर बारह मैचेस में ग्यारह विकेटें, दो सौ एक रन, छह की इकोनॉमी।
Let's see क्या कर पाते हैं। मैट हेनरी ने यहाँ पे अपना डेब्यू किया था एलएसजी के लिए, विकेटलेस गया था सीएसके के खिलाफ, तीन ओवर का स्पेल था। मैट हेनरी के बाद बिश्नोई छह मैचों में तीन विकेटें, बॉलिंग फ़र्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड तीन मैच में ज़ीरो विकेट है, चार बार विकेटलेस, वेन्यू के ऊपर ग्यारह में तेरह विकेटें। सीजन बहुत खराब गया बिश्नोई का। मोहसिन खान का दो मैच में एक विकेट, ग्यारह की इकोनॉमी, बॉलिंग फ़र्स्ट किया है, वेन्यू के ऊपर चार में चार विकेटें हैं। यश ठाकुर हेड टू के अंदर विकेटलेस बॉलिंग फ़र्स्ट, वेन्यू के ऊपर छह मैच में दस विकेट, नौ की इकोनॉमी है। अरशद खान का तीन विकेट है, बॉलिंग फ़र्स्ट, तेरह की इकोनॉमी, वेन्यू के ऊपर बीस रन से एक मैच में ज़ीरो विकेट है। काइल एमेट्स, अमित मिश्रा बीस मैचों में तीस विकेटें, अद्भुत आंकड़े हैं, बॉलिंग फ़र्स्ट हो चाहे बॉलिंग सेकंड हो। गौतम एक्स प्लेयर, मयंक यादव दो मैचों में तीन wicket at this venue. M Siddharth, Naveen भाई विकेटलेस गया था हेड टू के अंदर। तो बहुत से प्लेयर्स हैं। स्टार्टिंग और मैट हेनरी का था पहला, तीसरा, पांचवा, चौदहवा, मोहसिन का दूसरा, बारहवां, सत्रहवां, उन्नीसवां, दो डेथ में डाल रहे हैं पिछले दो गेम से देखो सेवनटीन नाइनटीन सेवनटीन नाइनटीन। बिश्नोई का चौथा और सातवां था, मेरे समझ के बाहर था क्यों दो ओवर दिया। यश ठाकुर का छठवां, दसवां, सोलहवां, अठारहवां, स्टोइनिस का आठवां, तेरहवां, पंद्रहवां, बीसवां, कुर्नल का नौवां और ग्यारहवां था। जायसवाल अगेंस्ट this team तीन मैचों में एक सौ नौ रन, पिछले मैच में शतक जड़ के आ रहा है ये क्रिकेटर, बहुत ही अच्छा प्लेयर है, मुंबई के खिलाफ इसने शतक बनाया था जयपुर में। 41-24 चेस के ऊपर 44, ये फॉर्म को कंटिन्यू रखना चाहेगा। और जितना मैंने देखा है जब जायसवाल एक मैच में बड़ी पारी खेलता है तो अगले मैच में हमेशा बड़ी पारी खेलता है, आमतौर पर देखा गया। एग्जाम्पल मैं दूं, साठ बनाया, अगले मैच में 68 को फॉलोअप किया इसने। इस गेम में भी फॉलोअप इनिंग्स आ सकती है एक अच्छी वाली। जॉस बटलर चार मैचेस में 66 रन है, बैटिंग फर्स्ट दो, तेरह, ग्यारह, चेस के ऊपर चालीस, बीस तीस रन करके जा सकता है इस गेम में फिर से। कम से कम मैं उम्मीद करूंगा इतनी, क्योंकि कोई खास ऐसा मैचअप नहीं, बस मैट हेनरी से थ्रेट होगा दोनों ओपनर्स को। वो टिपिकल टेस्ट वाला बॉलर मैट हेनरी अभी तक अपने बेस्ट फॉर्म में नहीं आया है। संजू सैमसन का चार मैच में एक सौ उनतीस रन, दो कैच, एक स्टंपिंग, बैटिंग फर्स्ट तेरह, बत्तीस, eighty two not out, chase के ऊपर दो। लास्ट टाइम एट्टी टू की एक गजब की पारी खेली थी इसने, जो पहला ही मैच था राजस्थान का और लखनऊ का। Riyan Parag 43 run last time head to के अंदर इस टीम के अगेंस्ट किया था। ध्रुव जुरेल का दो मैच में बीस रन है, let's see क्या करेगा। अश्विन का चार मैच में 41 रन, चार विकेट इस टीम के अगेंस्ट, बॉलिंग अच्छी करी है इसने, बट फॉर्म बहुत बड़ा कंसर्न है। हेटमायर का तीन मैच में 66। अगर आपको लगता है राजस्थान का टॉप ऑर्डर कोलैप्स हो जाए, ये मिडिल ऑर्डर में रन्स ना बने, तो ये फिर लोअर ऑर्डर मिडल ऑर्डर के बैटर है, लोअर मिडल ऑर्डर के बैटर हैं जो आपको रन्स करते हुए दिख सकते हैं। वेन्यू के ऊपर चार मैच में अट्ठावन रन है। पावल का तीन मैच में उनचालीस, वेन्यू के ऊपर एक मैच में एक रन है। ट्रेंट बोल्ट का चार मैच में सात विकेट, इस टीम के अगेंस्ट लास्ट टाइम बहुत अच्छा स्पेल आया था, विकेट्स निकाले थे इसने, देवदत्त पडिक्कल को बोल्ड किया था और भी प्लेयर्स को सेट किया था इसने। Can be very good pick. Avesh Khan ex player of this team, trade हुए थे देवदत्त पडिक्कल और आवेश, तीन मैचों में दो विकेटें हैं। संदीप का तीन में तीन विकेट, बॉलिंग फर्स्ट में ड्रॉप मत करिए। इस वेन्यू के ऊपर छः की इकोनॉमी है, चार मैचों में सीधा छः विकेट से इसके। इसने बताऊँ कैसे निकाले छः विकेट, बॉलिंग फर्स्ट तीन विकेट एक ही मैच में, फिर एक में विकेटलेस, बॉलिंग फर्स्ट में भी एक मैच में विकेटलेस और एक में सीधा तीन विकेट।
युजी का चार में छह विकेट बॉलिंग सेकंड में स्पेशल वेन्यू के ऊपर दो में दो विकेट, तीन की इकोनॉमी है, ये अलग ही बॉलर अपना युजवेंद्र चहल। केशव भाई हेड टू हेड वेन्यू नहीं खेला। हेड टू हेड के अंदर नंदे बगर का एक मैच में एक विकेट है। बोल्ट का पहला, तीसरा, पांचवा, सत्रहवा लास्ट गेम में। अब एक और दिन का डेथ में मिल ही रहा है। संदीप का दूसरा, चौथा, पंद्रहवा, बीसवा, आवेश का छठवां, दसवां, चौदहवा, उन्नीसवां, अश्विन का सातवां, नौवा, ग्यारहवा, तेरहवा, युजवेंद्र चहल का था आठवां, बारहवा, सोलहवा, अठारहवा। दो तो डेथ में आ ही रहे इनके भी कभी कभार एक तो दिख ही जाता है, दो तो खैर गारंटी नहीं है। क्विंटन डिकॉक के खिलाफ अश्विन 19 इनिंग्स में सात बार आउट किया है, दो सौ चौबीस बॉलों में 219 रन है। बोल्ट ने 17 इनिंग्स में नौ बार आउट किया, एक सौ छप्पन बॉल में 136 रन देके ये आउट कर सकते हैं। चहल ने इनको चौदह इनिंग्स में आठ बार आउट किया। तो वही बात है, ये बच जाते हैं अश्विन से, पावर प्ले में अश्विन को डालना चाहिए, ये बच जाते हैं बोल्ट से, तो फिर आ जाते हैं नीचे चहल, जिन्होंने चौदह इनिंग्स में आठ बार आउट किया है। के राहुल का कोई खास मैचअप नहीं है, बहुत अच्छा पिक रहेगा इस गेम में as a captain, as a normal player भी। दीपक वर्सेस चहल, 26 बॉल 34 रन, नौ इनिंग्स में तीन बार आउट किया। अश्विन ने इसको 27 बॉल में 24 रन देके छह इनिंग्स में दो बार आउट किया है। मार्कस स्टोइनिस वर्सेस बोल्ट, पचपन गेंद तिरसठ रन, पंद्रह इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। चहल ने इसको इकहत्तर गेंदों में उनसठ रन देके तेरह इनिंग्स में तीन बार आउट कर रखा है। निकोलस पूरन वर्सेस अश्विन, चालीस बॉल पैंतीस रन, सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। रिसेंटली अश्विन की कुटाई करी थी सुनील नारायण ने, सेम वैसा ही पूरन भी काम करके दे सकते हैं। नवदीप सैनी ने आउट किया है, आवेश ने परेशान किया हल्का सा, इतना नहीं, चहल को तो बहुत अच्छा खेलते हैं ये Nicholas Pooran. Ayush Badoni versus Boult, even Nicholas Pooran भी बोल्ट के सामने फंसा है, सात इनिंग्स में चार बार आउट हुआ है, अड़तीस बॉल में फोर्टी सेवन रन है। आयुष बदोनी वर्सेस बोल्ट है, आठ बॉल दो रन, तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया है। देवदत्त पडिक्कल वर्सेस बोल्ट, सत्रह गेंद अठारह रन, तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया है। जॉस बटलर अगेंस्ट स्टोइनिस, अठारह बॉल अठारह इनिंग्स में पांच बार आउट किया, एक सौ इकतीस गेंद के अंदर एक सौ सत्तावन रन है। जायसवाल अगेंस्ट स्टोइनिस, बाईस गेंद तीस रन। जायसवाल के सामने स्टोइनिस पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकता है, हार्ड लेंथ हिट करता है, जो रिब के आसपास जो गेंद आती है ना चढ़ती हुई, उस पर बहुत परेशान हुए हैं जायसवाल अपने करियर में, तो स्टोइनिस वो करके दे सकता है। संजू वर्सेस स्टोइनिस, पंद्रह गेंदों में बीस रन, पांच इनिंग्स में दो बार आउट किया। स्टोइनिस बड़ा ही सेफ कैप्टन लग रहा है इस गेम में। हेटमायर वर्सेस बिश्नोई, छह इनिंग्स में तीन बार आउट किया, सैंतीस बॉलों के अंदर चौबीस रन देके। और पॉवल को भी बिश्नोई ने उनचालीस गेंदों में तीस रन देके पांच बार आउट किया दस इनिंग्स में। नवीन उल हक वर्सेस टीकेसी, तेरह बॉलों में नौ रन, चार इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। लखनऊ की टीम ऐसी है जो लेफ्ट आर्म पेसर के सामने स्ट्रगल करती थी और इस टूर्नामेंट में करती आ रही है। आठ मैच में सत्रह विकेट दिया, लेफ्ट आर्म पेसर को बाईस की औसत है, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट है।
राजस्थान ने लेफ्ट आर्म पेसर को सात मैच में दस विकेट दिया, तीस की औसत वन फोर्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है। Leg spin against this team दोनों ने अच्छा खेला है। Left arm orthodox spin against this team अच्छा खेला हुआ है। और ऑफ स्पिन की बात करें तो दोनों टीम्स ने अच्छा खेला है, but Lucknow against off spin दिक्कत आई है। पाँच मैच के अंदर चार विकेट दिया है, चौबीस की औसत, एक सौ छः का strike rate, lowest strike rate among all the teams LSG versus off spin रहा है। कॉमन कैप्टन आपको दिख जाएंगे इस गेम में केएल राहुल, संजू सैमसन, थोड़ा लग जाना तो स्टोइनिस, बटलर, पूरन जायसवाल को भी आप रोटेट कर सकते हैं साथ के अंदर। चलते हैं टीम्स की तरफ, मजा आएगा टीम बनाने के अंदर। तो कीपिंग सेक्शन में केएल राहुल है, Sanju Samson, Jos Buttler, Nicholas Pooran, de Kock को भी आप चाहे तो बैक कर सकते हैं, शायद मैं भी लास्ट मिनट पे ले लूँ। नंबर थोड़े से अगेंस्ट हैं, बट राजस्थान के खिलाफ देखते हैं कैसा खेलते हैं। मैचअप उनका, चहल ने चौदह में आठ बार आउट किया, बोल्ट ने सत्रह में नौ बार आउट किया, तो वही थोड़ी सी एक दिक्कत है सिर्फ, वरना मैं पक्का टीम में रखता, शायद रख भी लूँ क्योंकि मूडी प्लेयर है डिकॉक। जायसवाल मस्ट पिक, और मेरे को कोई भी अच्छा पिक नहीं लग रहा from the batter section. Allrounder से आपके पास रियान पराग है जो पिछले दो मैचों में इतना अच्छा नहीं करके आया। और स्टोइनिस क्या खेला, डेढ़ सौ पॉइंट्स लास्ट गेम में। स्टोइनिस तो मस्ट पिक है, पराग को आप रोटेट कर सकते हो। मैं आता हूँ बॉलिंग सेक्शन में, चहल, बोल्ट, संदीप, अब मेरे पास यश ठाकुर का ऑप्शन है। मैट हेनरी को भी आप चाहे तो बैक कर सकते हैं। तेरह सिलेक्शन परसेंटेज या परसेंटेज बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है। अगर आप मैट हेनरी को ले रहे हो तो दो से तीन ओवर डालता है लाइक ट्रेंट बोल्ट, तो आप इसको रख रहे हो तो आपको टॉप तीन में से किसी एक आध दो बैटर को निकालना पड़ेगा from the team of Rajasthan Royals, तब जाके आप मैट हेनरी को लो, वरना कोई मतलब नहीं कि आप जायसवाल लेके बैठे हो, बटलर लेके बैठे हो, आप लेके बैठे हो संजू सैमसन को, तीन तीन ऊपर टॉप ऑर्डर बैटर्स को आप मैट हेनरी को ले रहे हो तो कोई लॉजिक नहीं है, वो लफड़ा वाला काम हो जाएगा। आप ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हो कि यार मैट हेनरी विकेट भी निकाल ले, फिर जो मैंने ऊपर के बैटर लिए वो भी रन बना ले, तो फिर वो कहानी आपको फंसती हुई दिखती है। तो इससे बेटर आप एक तरफ बैलेंस आउट कर रहे हो चीज़ों को। और तो कौन बचा है यार, यहाँ पे आवेश खान ले सकते हो बॉलिंग फर्स्ट में, मोहसिन खान बहुत अच्छा डाल रहा है। तो ये बन गई मेरी टीम। कैप्टन मैं कर देता हूँ यहाँ स्टोइनिस, बहुत अच्छा ऑप्शन है। वाइस कैप्टनसी में राहुल की तरफ चले जाता हूँ। आपके पास संजू और बटलर बहुत अच्छे ऑप्शन है, वर्ल्ड क्लास दोनों क्रिकेटर है। संजू 82 की not out पारी। तो all the best, see soon, मिलता हूँ आपसे टेलीग्राम के ऊपर। बहुत बहुत धन्यवाद आपने जो टाइम दिया। एंड स्टोइनिस को कोई गारंटी नहीं है रन बनाने की, बट आप राहुल से, संजू से, बटलर से, तीन प्लेयर से उम्मीद कर सकते हैं कि यार एक काम कंपोज इनिंग्स खेल जाए।